Jalore Sirohi Loksabha seat से कांग्रेस प्रत्याशी Vaibhav Gehlot के नामांकन से पहले मतदाताओं को प्रलोभन देने की शिकायत का मामला सामने आया था। तो वहीं अब एक बार फिर से कांग्रेस प्रत्याशी Vaibhav Gehlot के चुनाव प्रचार प्रसार के दौरान एक वाहन को जब्त करने की कार्रवाई की गई है। इस बार बिना स्वीकृति के प्रचार प्रसार सामग्री परिवहन करने के मामले में कार्रवाई की गई है। प्रचार में प्रयुक्त वाहन को एफएसटी टीम ने जब्त किया है। लोकसभा चुनाव 2024 के दौरान जालोर विधानसभा क्षेत्र की एफएसटी 05 टीम ने बिना स्वीकृति प्रचार प्रसार सामग्री के परिवहन में प्रयुक्त वाहन को आदर्श आचार संहिता का उल्लंघन करने पर जब्त किया है। एफएसटी 05 टीम को मिली सूचना के आधार पर शनिवार को टीम ने तीखी ग्राम पहुंचकर जानकारी ली तो एक टेंपो में कांग्रेस प्रत्याशी Vaibhav Gehlot के प्रचार प्रसार के लिए पोस्टर्स और अन्य प्रचार सामग्री पाई गई। टेंपो चालक और उसके सहयोगी तीखी ग्राम के गली मोहल्लों की दीवारों पर इन पोस्टर्स को चस्पा कर रहे थे। इस पर एफएसटी टीम के नियमानुसार कार्रवाई करते हुए पोस्टर्स और अन्य चुनाव सामग्री परिवहन में प्रयुक्त वाहन को जब्त कर लिया गया। गौरतलब है कि पूर्व मुख्यमंत्री अशोक गहलोत के बेटे Vaibhav Gehlot Jalore Sirohi Loksabha Seat से इस बार चुनावी मैदान में है कांग्रेस के टिकट पर। तो वहीं दूसरी ओर बात की जाए bjp की, तो bjp के टिकट पर Limbaram choudhary इस सीट से चुनाव लड़ रहे हैं। मगर अब आप देखिए कि कुछ दिन पहले ही Vaibhav Gehlot के खिलाफ प्रलोभन देकर के मतदाताओं को लुभाने की बात सामने आई थी। तो Vaibhav Gehlot के प्रचार प्रसार के लिए सामग्री को परिवहन करने के लिए जिस वाहन का प्रयोग किया जा रहा था उसे एफएसटी की टीम ने जब्त कर लिया है। फिलहाल Vaibhav Gehlot के खिलाफ आदर्श आचार संहिता उल्लंघन के दो मामले सामने आए हैं, जिनके खिलाफ शिकायत भी दर्ज कर ली गई है।